और very good morning to all of you. आज सुबह आप लोग आप लोग फ्रेश फील कर रहे होंगे और इसलिए आप लोगों के लिए एक फ्रेश वीडियो मैं यहाँ पे अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये कि आज इस वीडियो में हम बात करेंगे टिप्स फॉर GATE exam की। ये बहुत ज़रूरी है। देखिए, आप GATE की प्रिपरेशन आपने की वो एक तरफ, लेकिन अगर आपने GATE को, GATE का जो पेपर है उसको किस तरीके से अटेम्प्ट किया है, इस पे डिपेंड करेगा कि आपका रिजल्ट कैसा आएगा। अगर आपने GATE का पेपर सही से अटेम्प्ट नहीं किया, सही तरीके से अटेम्प्ट नहीं किया, तो पॉसिबली या तो आपका पेपर छूट जाएगा या फिर आप जो है ज़्यादा नेगेटिव आंसर टिक करके आ जाएंगे, जिसकी वजह से आपका स्कोर कम हो जाएगा। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप GATE exam किस तरीके से अटैम्प्ट करते हैं। इसलिए ये कल मैंने नहीं डाला वीडियो कि कल आपने बहुत ज़्यादा पढ़ाई की होगी, तो आज ही आप थोड़ा माइंड थोड़ा सा लाइट होगा। अब बिल्कुल भी टेंशन मत लिए, जो पढ़ लिया वो पढ़ लिया, आप बिल्कुल भी कुछ भी मत देखिए, ठीक है। जो हो गया सो हो गया। आप जो है सिर्फ GATE exam आपको देने जाना है, बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाइए, जो होगा वो होगा, ठीक है। अब पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं है, अब जितना आपको आता है उतना ही आपको रहेगा, ठीक है। तो उसके ऊपर आप मत जाइए, अब सीधा एग्ज़ाम की तरफ देखिए कि एग्ज़ाम बिल्कुल अपना माइंड को रिलैक्स रखे और सिर्फ एग्ज़ाम के टाइम पे अब इसको खर्च करना है, ठीक है। <clears throat> तो देखिए यहाँ पे क्या है कि आ, सबसे पहला क्वेश्चन कि which section to attempt first, और तो आप किस सेक्शन को सबसे पहले आंसर करेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए सेक्शन ए और बी दो सेक्शन आते हैं आपके GATE exam में, ए ए है और एक बी है। और सेक्शन ए जो है वो आपका जनरल एप्टीट्यूड का सेक्शन है, जनरल एप्टीट्यूड का। तो जिन बच्चों का मैं कहूँगा, जिन बच्चों का एप्टीट्यूड बहुत स्ट्रांग है, जिनका रीजनिंग पावर बहुत अच्छा है, मैं कहूँगा कि वो सबसे पहले अटैम्प्ट करें सेक्शन ए, ठीक है। उनको सेक्शन ए अटैम्प्ट करना चाहिए जिनका रीजनिंग और एप्टीट्यूड बहुत अच्छा है। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपका रीजनिंग और एप्टीट्यूड इतना अच्छा नहीं है, तो मैं कहूँगा कि आप लोग फोकस करिए सेक्शन बी पर, ठीक है। तो जिसका जो स्ट्रॉन्ग है सबसे पहले उसको टारगेट करो ताकि उसके नंबर ना छूटे, ठीक है। तो सबसे पहले अगर आपका एप्टीट्यूड एप्टीट्यूड स्ट्रॉन्ग है तो आप एप्टीट्यूड वाले क्वेश्चन करिए, और अगर आपको लगता है कि आपका एप्टीट्यूड इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है तो आप डायरेक्ट सेक्शन बी से स्टार्ट करिए, ठीक है। टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम में। नेक्स्ट चीज़ है कि क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ें। एक्चुअली क्या है, क्वेश्चंस को अगर आपने ध्यान से नहीं पढ़ा तो वहाँ पे आप बहुत बड़ा नुकसान कर सकते हैं अपना, ठीक है। तो क्वेश्चंस को बहुत केयरफुली, दो बार तो कोई भी नहीं पढ़ पाता है किसी भी क्वेश्चन को, क्योंकि टाइम इतना नहीं होगा आप लोगों के पास, बट एक बार भी पढ़ें तो उसको अच्छे से पढ़ें, एक बार में ही अच्छे से समझने की कोशिश करें, और अगर नहीं आता है समझ में तो एक बार उसको और पढ़ लीजिए, ठीक है। कई बार क्या होता है, क्वेश्चंस की लैंग्वेज इस तरीके से बनाई जाती है कि आपको लोगों को कंफ्यूज कर दिया जाए, आप कुछ और समझ लें और वो कहना कुछ और ही चाह रहे थे, ठीक है। तो इसलिए ज़रूरी है कि जो आप क्वेश्चन दे रहे हैं उसका, उसको अच्छे से केयरफुली रीड करें। बहुत सारे ज़्यादातर नेगेटिव मार्किंग इसी वजह से हो जाती है कि हम क्वेश्चन को अच्छे से रीड नहीं करते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें।
फिर आते हैं use option elimination method. Actually क्या है कि सारे क्वेश्चन आप अटेम्प्ट नहीं कर सकते, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप सारे क्वेश्चन छोड़ करके आ जाएं कि नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी। नहीं, नेगेटिव मार्किंग जरूरी है, उसको भी अभी बताएंगे, बट नेगेटिव मार्किंग के डर से आप ऑप्शन एलिमिनेशन वाला मेथड जरूर अप्लाई करें, इसको ना छोड़ें, ठीक है। भले ही आपको मतलब डर लग रहा है कि आपका नेगेटिव हो जाएगा, बट अगर आपको लगता है कि ऑप्शन एलिमिनेशन से आंसर ठीक बन सकता है तो मैं कहूँगा कि उसको ट्राई कीजिए। यानी कि अगर आपको किसी दो ऑप्शन में लगता है कि आप श्योर हैं कि कोई इन दो में से ही कोई आपका आंसर होगा, तो मैं कहता हूँ कि आप उसको टिक करके आइए। लेकिन अगर आपको लगता है कि तीन में डाउट है तो बिल्कुल भी मत अटैम्प्ट करिए। तीन या चार में डाउट है तो अटैम्प्ट मत कीजिए। लेकिन अगर आपको लगता है कि दो में डाउट है तो मैं आ, लेकिन आपको श्योर होना पड़ेगा कि इन दो में से ही कोई एक आंसर है, तो उस केस में मैं कहूँगा कि आप टिक लगा करके आइए, यहाँ पे आपके चांसेस बढ़ जाएंगे करेक्ट आंसर आने के, ठीक है। तो इस चीज़ को जरूर याद रखिए, ऑप्शन एलिमिनेशन मेथड को भी फोकस कीजिए। फिर आपका आता है टाइम का बहुत ध्यान रखिए। कोई भी आप कोई क्वेश्चन अगर आपको मतलब दिमाग में मतलब नहीं समझ में आ रहा है, आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, लेकिन आपको लगता है कि ये क्वेश्चन आता है बट फिर भी आपको क्या हो रहा है कि वो समझ में नहीं आ रहा, उसका सॉल्यूशन नहीं आ पा रहा है, तो उस क्वेश्चन को आपको छोड़ना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वो आपका टाइम कंज्यूम कर रहा है और किसी भी एग्जाम में टाइम बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। तो वहाँ पर क्या करिए, उस क्वेश्चन के लिए उस क्वेश्चन को अभी छोड़ दीजिए, नहीं हो रहा है कोई बात नहीं, पहले पूरा पेपर अटेम्प्ट करिए, उसके बाद दोबारा से वापस आइए, ठीक है। तो इसलिए ज़रूरी है कि सबसे पहले आप टाइम पे फोकस करें, जो क्वेश्चन आपको आते हैं सबसे पहले आप उनको अटेम्प्ट कर लें। जब वो सारे क्वेश्चन हो जाएं जो आपको आते हैं, जब आप उन सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लें उसके बाद ही उन क्वेश्चन पे जाएं जो ज़्यादा टाइम ले रहे थे, ठीक है। तो सबसे पहले टाइम आपको फोकस देना है किन किन क्वेश्चनों पे जो आपको आते हैं, उसके बाद आपको उन क्वेश्चनों पे टाइम देना है जो आपको नहीं आते थे, ठीक है, या जिनको सॉल्व करने में ज़्यादा टाइम लगेगा, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखें, टाइम बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। फिर आते हैं न्यूमेरिकल आंसर टाइप। ये क्वेश्चन बिल्कुल भी ना छोड़ें, क्योंकि न्यूमेरिकल आंसर टाइप के लिए मैंने आपको बायो प्रोसेस पूरी पढ़ाई है। इसके अलावा जो है आपको इंस्ट्रूमेंट और टेक्निक्स वाले भी वीडियोस मैंने आपको प्रोवाइड किए हैं। तो न्यूमेरिकल आंसर टाइप तो ऐसे क्वेश्चन है जो आपको करने ही करने चाहिए, क्योंकि इसी की प्रिपरेशन मैंने आपको कराई है। और ये इनसे क्या है बच्चों, दो नंबर के ये क्वेश्चन होते हैं और इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, नो नेगेटिव मार्किंग। तो यहाँ पे इस, इनका यही बेनिफिट है कि एक तो इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है और दूसरा ये आपको दो नंबर दे देते हैं अगर आपका आंसर करेक्ट हो। ध्यान रखिए इसमें दे, इस पे फोकस करने वाली बात यह है कि ये जो आप दो नंबर के क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे वहाँ पे आपको कैल्सी का यूज़ करना पड़ेगा, तो कैल्सी को थोड़ा ध्यान से यूज़ करें, ठीक है। और मैं कहूँगा कि पहले आपको जो क्वेश्चन आते हैं एक एक नंबर के या फिर जो भी है, मतलब थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, पहले उन सबको अटेम्प्ट कर लें एक बार, क्योंकि उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। सबसे ज़्यादा टाइम लगता है numerical answer type question solve करने में, क्योंकि यहाँ पे थोड़ी कैलकुलेशन रिलेटेड है, तो इनको सबसे बाद में करें।
लेकिन अगर आपको लगता है कि आपको थ्योरी नहीं आती है तो आप सबसे पहले न्यूमेरिकल आंसर टाइप क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करें, मतलब इनको कर लें। अगर आपको आपका थ्योरी वीक है और आपका ये टेक्निकल स्ट्रॉन्ग है तो आप न्यूमेरिकल आंसर टाइप पे फोकस करिए सबसे पहले। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपका थ्योरी स्ट्रॉन्ग है तो सबसे पहले वो सारे क्वेश्चन कर लें थ्योरी के, क्योंकि उनमें टाइम नहीं लगेगा, उसमें तो पढ़ना है और आंसर करना है, पढ़ना और आंसर करना है, उसमें टाइम नहीं लगता है। टाइम लगता है सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिकल आंसर टाइप क्वेश्चन में, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है और दो नंबर आपको पूरे मिल जाएंगे। बट ध्यान रखिए कैल्सी का प्रॉपर यूज़ करिएगा, ठीक है। ई की पावर के लिए ब्रैकेट बना लीजिएगा आगे, किसी भी चीज़ की अगर पावर लगाते हैं तो पावर के लिए इस ब्रैकेट जरूर यूज़ करें, अदरवाइज जो है वो पावर जो है आप गलत तरीके से यूज़ कर लेंगे, ठीक है। तो ई की पावर इस तरीके से बनाएं और ब्रैकेट का यूज़ ध्यान से करें इस तरीके से, ठीक है। नेचुरल लॉग भी लेते हैं, जो भी चीज़ आप लें उसको ब्रैकेट में ही डालें। कोई भी चीज़ आप अंदर लिखना चाहते हैं जिसका भी नेचुरल लॉग निकालना है, ई की पावर निकालनी है, टेन की पावर भी लिखनी है तो ब्रैकेट में माइनस थ्री इस तरीके से ही लिखें, तभी आपका कैल्सी का प्रॉपर यूज़ हो पाएगा। दूसरी चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये तो हो गया आपको क्लियर। और जब आप वहाँ पे वैल्यू टाइप करते हैं अपना, तो ध्यान रखिए डेसिमल जो है आपने एक बार चेक कर लीजिएगा। अगर आपने बॉक्स में वैल्यू जो फीड करी है उसमें आपने डेसिमल सही पोजीशन पे लगाया है या नहीं लगाया है, कि ये डेसिमल की गलतियाँ वहाँ पे हो जाती हैं। ये एक्सपीरियंस से मैं आपको बता रहा हूँ। फिर आता है नेगेटिव मार्किंग। नेगेटिव मार्किंग के लिए हम थोड़ा सा चलते हैं एक साइट पे, और यहाँ पे देखिए ये आपका साइट है। यहाँ पर इन्होंने एक मॉक पेपर दिया हुआ है जिससे कि आप देख सकते हैं कि किस तरीके से आपका पेपर होने वाला है। इसमें ये सब तो चीज़ें फालतू की हैं इसमें ये हम्म देखिए यहाँ पे क्या है, ये आपको देखना है कि आपको कितने, ये क्वेश्चन का टाइप्स तो आपको पता है, बट यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है ये है कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे और एक आएंगे आपके मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन। तो हो सकता है कि आपकी बार इन्होंने ये इंक्लूड कर दिए हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और multiple select question. Numerical answer type तो आपको पता ही है, ठीक है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और एंड और और, या तो ये और ये, तो हमारे में तो ज़्यादातर क्या है न्यूमेरिकल आंसर टाइप क्वेश्चन ही आते हैं, बट अगर मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन भी आ जाए तो देख लीजिएगा उसको ध्यान से। तो ये ए, आपको पढ़ लीजिएगा गाइडलाइंस ध्यान से। तो यहाँ पे क्या है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वो क्वेश्चन है जिसमें आपके चार ऑप्शन होंगे और एक आंसर आपको यहाँ पे एक ही आंसर करेक्ट होगा। बट मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन वो होते हैं जिसमें चार ऑप्शंस आपके गिवन होंगे, आउट ऑफ which एक या एक से ज़्यादा ऑप्शन आपका करेक्ट हो सकता है, तो इसका ध्यान रखिएगा, ठीक है। बट ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है नेगेटिव मार्किंग, जिसके लिए मैंने आपको यहाँ पे ओपन किया है। नेगेटिव मार्किंग को आपको ध्यान से देखना है क्या है कि wrong answer for multiple answer question negative. तो कितना डिडक्ट होता है बच्चों, वन बाई थर्ड डिडक्ट होता है मार्क्स। अगर एक मार्क्स का क्वेश्चन है तो वन बाई थ्री डिडक्ट होता है, अगर टू मार्क्स का क्वेश्चन है तो टू बाई थ्री डिडक्ट होता है। ध्यान रखिए टू बाई थर्ड आपका डिडक्ट हो गया अगर आपने दो मार्क्स का क्वेश्चन गलत किया। तो इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि दो मार्क्स का क्वेश्चन अगर आपको डाउट है कि इसमें ये नेगेटिव कि मतलब आपका यहाँ पे आपको डाउट है कि ये ऑप्शन हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, तो उसको बिल्कुल भी अटेम्प्ट ना करें। क्यों? क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग सबसे ज़्यादा है, यहाँ पे टू बाई थर्ड मार्क्स चला जाएगा बच्चों। तो इसके लिए ध्यान रखें यहाँ पे टू बाई थ्री मार्क्स आपके डिडक्ट होंगे, वहाँ पे one by three marks deduct होंगे। तो दोनों को फोकस करिए कि आपको अटैम्प्ट करना है या अटैम्प्ट नहीं करना है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। तो वहाँ पे वन थर्ड करता है, यहाँ पे टू बाई थर्ड करता है। There is no negative marking for multiple select question. तो मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन के लिए आपका कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। इसी तरीके से न्यूमेरिकल आंसर टाइप के लिए भी कोई मार्किंग आप लोगों के लिए नहीं है, ठीक है। Is that clear? तो ये तो बात हुई आपकी नेगेटिव मार्किंग की। तो इस चीज़ लिए इसलिए ध्यान रखिए। तो देखिए अगर आप क्या नाम है वन मार्क्स का क्वेश्चन है तो आपका कितना डिडक्ट हो रहा है, तो आपका डिडक्ट हो रहा है बच्चों वन बाई थ्री, ठीक है। तो इसका इसका मीनिंग ये है कि अगर आप तीन क्वेश्चन गलत करते हैं, क्या करते हैं, तीन क्वेश्चन गलत करते हैं, रॉन्ग करते हैं वन मार्क्स वाले, तो आपके कितने नंबर कटते हैं, three into three that is one, तो वन मार्क्स आपका डिडक्ट होता है। इसी तरीके से अगर आपका टू मार्क्स का क्वेश्चन है तो टू मार्क्स के क्वेश्चन में कितने नंबर डिडक्ट हो रहे थे, टू मार्क्स के क्वेश्चन में टू बाई थ्री आपके मार्क्स जो है डिडक्ट हो रहे हैं। That means अगर आप यहाँ पर तीन क्वेश्चन गलत करते हैं, यहाँ पर आप तीन क्वेश्चन गलत करते हैं, रॉन्ग करते हैं, तो आपके टू मार्क्स कट जाएंगे। कितने कट जाएंगे, टू मार्क्स कट जाएंगे। तो ये ज़्यादा आपका क्या है यहाँ पे हार्म है कि अगर आप तो यहाँ पे आप ज़्यादा क्वेश्चन गलत करने की, मतलब यहाँ पे अगर दो मार्क्स के क्वेश्चन में अगर आपको डाउट है तो कोशिश कीजिए कि उसको आप रहने दें। लेकिन अगर आपको लगता है कि वन मार्क्स का क्वेश्चन है और उसमें आपको डाउट है तो आप वहाँ पे अटेम्प्ट कर लीजिए, ठीक है। ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि वन मार्क्स के क्वेश्चन में डाउट है तो आप अटेम्प्ट करने की कोशिश कर सकते हैं, बट टू मार्क्स के क्वेश्चन में है तो यहाँ पर थोड़ी पेनल्टी ज़्यादा है, तो यहाँ पर थोड़ा सा केयरफुल रहना पड़ेगा, बट आपको नंबर भी तो ज़्यादा मिलते हैं, तो ये चीज़ है। तो इसलिए यहाँ पे थोड़ा केयरफुल रहें। वन मार्क्स में आपको इतना केयरफुल रहने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वहाँ पे इतना डिडक्ट नहीं हो रहा है। तो ये था नेगेटिव मार्किंग। तो ये जो ट्रिक्स है ना, ये आपको हेल्प करेंगी GATE एग्जाम में कि किस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें, किस क्वेश्चन को अटेम्प्ट ना करें, तो वही मैं आपको बता रहा हूँ। फिर है save some time for reviewing your answer. कोशिश कीजिए कि आपका लास्ट में जो है करीब 10 मिनट जो है आपके पास सेव हो जाए, 10 से 15 मिनट। अगर 15 मिनट बच जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है। 15 मिनट में जो आपने आंसर अगर बच जाते हैं तो आप उसमें उसको रिव्यू करने में देख सकते हैं कि आपने कुछ ऐसे क्वेश्चन भी मार्क किए होंगे जहाँ पर आपने मार्क किया होगा रिव्यू के लिए, ठीक है। ऑनलाइन टेस्ट में आपको रिव्यू का ऑप्शन मिलता है कि आप उन कुछ क्वेश्चंस को रिव्यू कर सकते हैं, तो उन क्वेश्चंस को आप वापस जा कर के रिव्यू कर लीजिए और देख लीजिए कि आपने जो है वहाँ पे उसको सही टिक किया है या नहीं किया है, या फिर आप उसका आंसर वहाँ से हटाना चाहते हैं, ठीक है। तो ये 15 मिनट्स आपको हेल्प करेंगे लास्ट में अगर आपने इसको सेव कर लिया, ताकि आप क्वेश्चन पेपर में जा करके उन क्वेश्चन को रिव्यू कर सके जहाँ पे आपने मार्क आंसर तो टिक किया था बट आपको वहाँ पे कंफ्यूजन था कि आपको उसको रखना है या फिर नहीं रखना है, ठीक है। तो वो वहाँ पे आपको हेल्प कर सकते हैं।
तो इस वीडियो में इतना ही था, और इसके अलावा एक चीज़ और हम और देख लेते हैं आप लोगों के लिए। आ, ये देखिए इंटरफेस, अगर आप थोड़ा सा यहाँ पे देखना चाहें तो वैसे तो अभी आप पेपर देने जा रहे हैं तो इंटरफेस देख ही लेंगे। तो ये आपका इंटरफेस है, यहाँ पर कैल्सी है, ये देख लीजिए, कैल्सी को ढूँढने मत लगेगा, कैल्सी यहाँ मिल जाएगा और ये रहा कैल्सी, ठीक है। तो इसलिए मैंने कहा था। और यहाँ पे पावर का साइन देख लेना, पावर का साइन अभी मुझे भी देखना पड़ेगा कहाँ है। <laughs> यह है टेन की पावर एक्स, अगर आपको टेन की पावर एक्स लिखना है तो यहाँ से आप इसको यूज़ कर सकते हैं, टेन की पावर एक्स, और ये अंडर रूट यहाँ पर है। और ये देखिए नेचुरल लॉग, नेचुरल लॉग जरूर यूज़ करिएगा, नेचुरल लॉग की बहुत ज़रूरत है, एल एन इसका ज़रूर यूज़ कीजिएगा। सी करने से सब, सी पे क्लिक करेंगे तो सब इरेज हो जाएगा। एल एन का ध्यान रखिएगा, पाई यहाँ पर मिलेगा, ई यहाँ पर मिलेगा, क्योंकि कई बार क्या होता है हमें यही चीज़ ढूँढने में दिक्कत होती है कि आखिर ये चीज़ें हैं कहाँ, ठीक है। और देखिए ये है एक्स का स्क्वायर, एक्स का क्यूब और ये एक्स की पावर वाई, तो ये वाला है पावर के लिए, ये जो एक्स की पावर वाई है ये आपका पावर के लिए है। एक आपको दिखा देता हूँ, टू की पावर थ्री, इस तरीके से यूज़ करना है, ठीक है। बट हमेशा जैसे कि मैंने आपको बताया कि पावर को हमेशा ब्रैकेट में लिखें, ठीक है। पावर को हमेशा कैसे लिखना है, ब्रैकेट में यूज़ करना है। तो ये ब्रैकेट्स आपको यहाँ पे दिए हुए हैं, तो उसका यूज़ करके वहाँ पे करें, ठीक है। बाकी यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो जनरल एप्टीट्यूड के क्वेश्चन दिख जाएंगे, और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको बायोटेक्नोलॉजी बीटी के क्वेश्चन दिख जाएंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे कोई भी क्वेश्चन दिया है तो आपने कोई भी आंसर क्लिक किया, उसके बाद यहाँ पे कर सकते हैं आप mark for review and next. Mark for review and next से आप देख सकते हैं इसका कलर पर्पल हो गया है, और ये आपको बताता रहेगा कि आपने इसको रिव्यू करने के लिए सेलेक्ट किया हुआ है। इसके बाद अगर आप किसी क्वेश्चन को छोड़ देते हैं तो वो रेड कलर का हो जाएगा, तो आपको पता चल जाएगा कि अभी आप अभी तक आपने उसको अटेम्प्ट नहीं किया है। किसी को आंसर करके नेक्स्ट कर देंगे तो that means ये ग्रीन हो गया, that means ये आपका वो आंसर है जो आपको पक्का हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है कि इसका आंसर यही होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्या है सभी क्वेश्चन को आंसर वहाँ पे करना है, और लास्ट में आप इसको स्क्रॉल करके अपने क्वेश्चन रिव्यू कर सकते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखिए, ठीक है। यहाँ तो कोई तो ये था आपका किस तरीके से आपको पेपर अटेम्प्ट करना। बाकी पूरा क्वेश्चन पेपर आपको यहाँ पे दिख जाएगा। कई बार क्या होता है कि हम ऐसा क्वेश्चन ढूंढना चाहते हैं जो हमें आता है, तो आप यहाँ से स्क्रॉल करके जल्दी से उस क्वेश्चन को ढूंढ सकते हैं जो क्वेश्चन आपको चाहिए। अदरवाइज क्या है वहाँ पे सब जगह ढूंढेंगे तो आपको प्रॉब्लम होगा, बट यहाँ से आप क्या कर सकते हैं पूरा क्वेश्चन पेपर एक बार रिव्यू करके देख सकते हैं। तो मैं तो ये कहूँगा कि यहीं से आप एक बार देख लीजिए कि आपके, आपको वो क्वेश्चन जो आते हैं वो कहाँ पर है, ठीक है। तो आपको ज़्यादा भटकना नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा ये वीडियो, ठीक है। तो इन ट्रिक्स का और टिप्स का जो मैंने आपको बताई है टिप्स, इनका ध्यान रखिएगा GATE एग्जाम को सॉल्व करने से पहले। And all the best for your GATE exam. आपका पेपर बहुत अच्छा जाएगा, बिल्कुल टेंशन ना लें, जैसा भी पेपर जाए उसको दे करके आइए, और टेंशन उसके बाद बिल्कुल नहीं। देखिए हमारा काम है कोशिश करना और रिजल्ट आना हमारे हाथों में नहीं है। रिजल्ट तो आ, बाद में आएगा, ठीक है। तो उस जो चीज़ हमारे हाथ में नहीं है उस चीज़ के लिए हमें टेंशन लेनी नहीं लेनी चाहिए, हमें सिर्फ इस चीज़ की टेंशन लेनी चाहिए कि हमने कोशिश की है या नहीं की है, ठीक है। तो इस चीज़ पे हमारा फोकस रहना चाहिए। तो मिलते हैं आपसे फिर से, बताइएगा आपका पेपर कैसा गया। All the best to all of you, thank you and bye bye.